Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम स्टार्ट करेंगे Class-3 English का चैप्टर नंबर 6, जिसका नाम है Paper Boats, कागज़ की नाव। Paper Boats आप सभी ने बनाई होंगी। ये पेपर को फोल्ड करके बनती है, देखो इस तरीके से ऐसे बनती है पेपर बोट। और फिर जब बारिश होती है या कहीं पर रुका हुआ पानी हो तो बच्चे इन Paper Boats को उसमें फ्लोट कराते हैं, पानी में इन्हें तैराते हैं। तो अभी हम देखेंगे चैप्टर में किसने Paper Boats बनाई हैं और उनकी क्या स्टोरी है। लेकिन उससे पहले जो कुछ न्यू वर्ड्स हैं, डिफ़िकल्ट वर्ड्स हैं, उनके मीनिंग समझते हैं। तो सबसे पहले है स्ट्रीम। स्ट्रीम मतलब छोटी नदी, पानी की छोटी सी धारा। बैम्बू बांस, ब्रिज पुल, सेल पानी में यात्रा करना, स्विफ्टली तेज़ी से, डिलाइटेड खुश, सेवरल अनेक बहुत से, फ्लोट तैरना, एंग्रीली गुस्से से, ओवरटर्न पलटना उलट देना, इनफ काफ़ी, फ्यू कुछ। ये न्यू वर्ड्स हैं। तो सभी के मीनिंग और हर एक वर्ड को कैसे बोलना है, कैसे प्रोनाउंस करना है, वो भी आपको पता होना चाहिए। एक बार फिर से देखते हैं। फ्यू मतलब कुछ, इनफ काफ़ी, ओवरटर्न पलटना, एंग्रीली गुस्से से, फ्लोट तैरना, सेवरल अनेक, डिलाइटेड खुश, स्विफ्टली तेज़ी से, सेल पानी में यात्रा करना, ब्रिज पुल, बैम्बू बांस, स्ट्रीम छोटी नदी। चलिए चैप्टर स्टार्ट करते हैं। So Meena walked towards the stream. Towards मतलब की तरफ। मीना स्ट्रीम की तरफ वॉक करती है। देखो ये स्ट्रीम है, मीना इसकी तरफ चल के जाती है। Near the bamboo bridge, near मतलब पास में, बैम्बू ब्रिज के बांस के पुल के पास में। देखो ये मीना है, ये स्ट्रीम है, इसका पानी आपको ब्लू कलर से शो किया गया है। और ये है एक ब्रिज, एक पुल है जो बांस का बना है इस स्ट्रीम के ऊपर, नदी के ऊपर पुल बना है। मीना इसकी तरफ वॉक करती है। She bent a little, bent मतलब झुकना। जो कुछ वर्ड्स वर्ड मीनिंग में रह गए हैं उनके मीनिंग हम यहाँ पर चैप्टर में साथ साथ समझेंगे। तो वो थोड़ा सा झुकती है, बेंड होती है, and put a paper boat in the water. Put मतलब रखना, और पानी में एक पेपर बोट रखती है।
It sailed down the stream swiftly और वो जो बोट थी, वो सेल करने लगती है, पानी में तैरने लगती है। डाउन the stream का मतलब है जिस तरफ़ वो स्ट्रीम नदी बह रही थी उसी दिशा में, उसी तरफ़ उसी के साथ जो बोट है वो सेल करने लगती है स्विफ्टली, तेज़ी से। तेज़ी से स्ट्रीम के साथ बोट, जो पेपर बोट उसमें रखी थी मीना ने, वो तैरने लगती है। मीना वॉज डिलाइटेड, डिलाइटेड मतलब खुश होना, तो मीना खुश हो जाती है। She went on putting several paper boats in the stream. Went on मतलब होता है किसी काम को करते रहना। फिर वो स्ट्रीम में Paper Boats को, कुछ Paper Boats लेती है बहुत सी, और उन्हें स्ट्रीम में पुट करती रहती है। तो मीना वॉक करके बैम्बू ब्रिज के पास में स्ट्रीम की तरफ जाती है, फिर झुकती है थोड़ा, उसमें पेपर बोट को रखती है। वो जो पेपर बोट है वो स्ट्रीम के साथ साथ तेज़ी से सेल करने लगती है, आगे बढ़ने लगती है। मीना खुश हो जाती है। फिर वो कई सारी Paper Boats को स्ट्रीम में पुट करती है। Okay, now as the boats floated down the stream, जब वो बोट्स फ्लोट कर रही थी, फ्लोट मतलब होता है तैरना और फ्लोट का ऑपोजिट होता है सिंक, सिंक मतलब डूब जाना। तो जब वो बोट्स तैर रही थी डाउन the stream, stream के साथ में, नदी के साथ साथ, she saw a naughty boy pushing the boats into the water. वो क्या देखती है कि एक नॉटी, नॉटी मतलब शरारती, एक शरारती लड़का है जो उसकी बोट्स को पानी में पुश कर रहा है, पानी में धकेल रहा है अंदर की तरफ। Meena stared at the boy angrily. Stare करना मतलब होता है घूरना, किसी को लगातार देखते रहना। तो मीना उस लड़के को गुस्से से घूरती है, उसकी तरफ देखती है। He did not care for Meena's angry face, लेकिन उसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। Did not care मतलब परवाह ही ना करना किसी चीज़ की। मीना का जो एंग्री फेस था, गुस्से वाला फेस था, उस लड़के को उससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। She shouted, फिर वो चिल्लाती है, स्टॉप, कि रुक जाओ। But the boy did not stop, लेकिन वो लड़का रुकता नहीं है। तो फिर वो क्या देखती है, मीना उसमें बहुत खुश है, बोट्स को, बहुत सी पेपर बोट्स लेती है, उनको पुट करती रहती है पानी में, वो फ्लोट करती है, पानी के साथ साथ आगे आती है। आगे ये एक नॉटी बॉय है जो उनको पुश करता है अंदर वाटर में, उन्हें डुबा देता है। तो मीना को बहुत गुस्सा आता है, वो गुस्से से उसको देखती है, लड़के को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फिर वो चिल्लाकर बोलती है स्टॉप, कि बंद करो, रुक जाओ, लेकिन लड़का रुकता नहीं।
Now why are you overturning the paper boats? Meena asked angrily. Ask मतलब पूछना। अब मीना गुस्से से पूछती है कि तुम Paper Boats को ओवरटर्न, ओवरटर्न मतलब पलटना, उलटना, तुम Paper Boats को ओवरटर्न क्यों कर रहे हो, इन्हें पलट क्यों रहे हो? Because it is fun, replied the boy. तो बॉय रिप्लाई करता है, आंसर देता है मीना को, क्योंकि ये फन है, इसमें मुझे मज़ा आ रहा है। तुम वहाँ से पेपर बोट भेजती हो और मैं उन्हें उलट देता हूँ, पुश कर देता हूँ पानी के अंदर, तो ये मुझे बहुत फनी लग रहा है। It may be fun for you, ये मे बी मतलब हो सकता है, ये तुम्हारे लिए फन हो सकता है, but those are my paper boats, लेकिन वो मेरी Paper Boats हैं। तुम्हारी होती तो तुम कुछ भी करो उनके साथ, लेकिन वो मेरी है। सेड मीना, मीना कहती है, so you just stop overturning my boats, तो तुम मेरी बोट्स को ओवरटर्न करना अभी बंद करो। The boy thought for a minute, boy वो लड़का एक मिनट सोचता है, एंड सेड और फिर कहता है, I will not do it again. Again मतलब फिर से, मैं फिर से ये नहीं करूँगा। But I also want to play, लेकिन मैं भी खेलना चाहता हूँ। Can you help me, क्या तुम मेरी हेल्प कर सकती हो? ठीक है, मैं तुम्हारी बोट्स को ओवरटर्न नहीं करूँगा, उनको नहीं पलटूँगा, लेकिन मैं भी खेलना चाहता हूँ, मैं भी फन करना चाहता हूँ, क्या तुम मेरी हेल्प करोगी? Meena said I have enough paper. Meena कहती है मेरे पास काफ़ी पेपर है। You can make boats for yourself. Yourself मतलब तुम्हारे लिए, खुद के लिए। तुम अपने लिए पेपर, तुम अपने लिए बोट्स बना सकते हो। मेरे पास काफ़ी पेपर है, तुम अपने लिए बोट्स बना सकते हो और इस तरीके से खेल सकते हो, फन कर सकते हो। The boy answered, फिर बॉय आंसर करता है, I don't know how to fold the paper to make boats. I don't know, मुझे नहीं पता कि पेपर को कैसे फोल्ड करते हैं बोट्स बनाने के लिए, पेपर से कैसे बोट बनती है, कैसे उसे फोल्ड करना है, ये तो मुझे आता ही नहीं है। Meena said that's easy. Meena कहती है ये बहुत आसान है। इजी मतलब आसान, और इजी का ऑपोजिट क्या होता है? डिफ़िकल्ट। डिफ़िकल्ट मतलब मुश्किल। तो मीना कहती है ये तो इजी है, I will help you, मैं तुम्हारी हेल्प करूँगी। She showed him how to make the boats. Show करना मतलब होता है दिखाना। वो फिर उस लड़के को शो करती है, दिखाती है how to make the boats, कि बोट्स कैसे बनाते हैं।
Meena took out colourful papers paper of different sizes. Meena took out, take out करना मतलब होता है बाहर निकालना। तो मीना कुछ कलर्ड पेपर्स, रंग बिरंगे पेपर्स बाहर निकालती है, डिफरेंट साइजेस, अलग अलग साइज के, कुछ छोटे पेपर्स हैं, कुछ बड़े पेपर्स हैं जो कलर्ड है, अलग अलग कलर के हैं, उनको वो बाहर निकालती है। She showed the boy how to fold and refold the paper to make a boat. फिर वो शो करती है the boy, उस लड़के को, how to fold, कि कैसे फोल्ड करना है, एंड रीफोल्ड, रीफोल्ड मतलब दोबारा से फोल्ड करना। एक बार फोल्ड करने से ही पेपर बोट नहीं बनती, ये हमने देखा भी, आपको कई बार उसे फोल्ड करना होता है। तो फिर वो उस बॉय को दिखाती है कि कैसे फोल्ड करना है, फिर से फोल्ड करना है पेपर को टू मेक अ बोट, एक बोट बनाने के लिए। The boy watched carefully, carefully मतलब बहुत ध्यान से। हमने देखा पहले वो मीना की तरफ ध्यान नहीं दे रहा था, लेकिन अब वो केयरफुली देखता है कि कैसे वो फोल्ड और रीफोल्ड कर रही है पेपर से बोट बनाने के लिए। Then he took a piece of paper, फिर वो एक पेपर का पीस लेता है and started to make a paper boat, और एक पेपर बोट बनाना स्टार्ट कर देता है, शुरू कर देता है। Soon a few boats were ready. Soon मतलब जल्दी, जल्दी ही कुछ बोट्स तैयार हो जाती है। Meena gently put her boats in the stream. तो मीना जेंटली मतलब होता है आराम से, आराम से धीरे से अपनी बोट्स को स्ट्रीम में रखती है, जो नदी थी उसमें पुट करती है। The boy put his boats in the stream too, T double O too, too मतलब होता है भी। जो बॉय है वो भी जो उसकी बोट्स हैं उनको उस स्ट्रीम में, छोटी नदी में रखता है। The boats sailed down the stream, और बोट्स सेल करने लगती है, पानी में यात्रा करने लगती है, मतलब आगे बढ़ने लगती है पानी के साथ साथ। डाउन द स्ट्रीम, स्ट्रीम के साथ जिधर नदी बह रही है, पानी बह रहा है नदी का, उसी के साथ वो बोट भी डाउन द स्ट्रीम उसी के साथ बहने लगती है, उसमें तैरने लगती है। Both enjoyed watching the boats, both मतलब दोनों, दोनों एंजॉय करते हैं बोट्स को देखना। एंजॉय करना मतलब आनंद लेना, कोई चीज़ आपको बहुत अच्छी लगती है तो आप उसे देखना एंजॉय करते हैं। तो दोनों ही बोट्स को देखकर खूब एंजॉय करते हैं। ठीक है, तो ये आपका चैप्टर है।
एक लड़की है मीना, वो एक स्ट्रीम की तरफ जाती है, एक बैम्बू ब्रिज के पास में, उसमें एक बोट को रखती है। तो बोट तेज़ी से उसमें डाउन द स्ट्रीम, स्ट्रीम के साथ, नदी के साथ साथ आगे बढ़ने लगती है, उसमें सेल करने लगती है। मीना खुश हो जाती है, तो फिर वो बहुत सी बोट्स उसमें पुट कर देती है स्ट्रीम में। फिर आगे एक नॉटी बॉय, एक शरारती लड़का होता है, वो उन बोट्स को पुश करता है पानी में। देखो उसके पास ये स्टिक है, इससे उनको पानी में अंदर धकेल देता है, तो इससे बोट्स पानी में डूब जाती है। तो मीना उसको घूर के देखती है, गुस्से से घूरती है, लेकिन उसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता कि मीना का जो गुस्से वाला फेस है वो उसकी परवाह ही नहीं करता। फिर वो चिल्लाती है कि स्टॉप, लेकिन जो बॉय है वो स्टॉप रुकता नहीं है। फिर वो उससे पूछती है कि तुम मेरी बोट्स को ओवरटर्न क्यों कर रहे हो, इन्हें पलट क्यों रहे हो? बॉय रिप्लाई करता है बिकॉज इट इज़ फन, क्योंकि मुझे बहुत मज़ा आ रहा है इसमें, ये फ़न लग रहा है मुझे। वो कहती है तुम्हारे लिए फ़न है, तो it may be fun for you, लेकिन वो मेरी Paper Boats हैं, तो उनको ओवरटर्न करना बंद करो। तो लड़का एक मिनट सोचता है, फिर कहता है कि ठीक है, मैं दोबारा नहीं करूँगा, I will not do it again, लेकिन मैं भी खेलना चाहता हूँ, तो तुम मेरी हेल्प करो। अभी तक तो मैं फ़न कर रहा था तुम्हारी बोट्स को टर्न करके, अब मैं क्या करूँ? तो वो कहती है, मीना कहती है मेरे पास काफ़ी पेपर है, तुम खुद के लिए बोट बना लो। तो वो बोलता है कि मुझे तो पेपर बोट, पेपर से बोट बनाना नहीं आता कि कैसे फोल्ड करना है। मीना कहती है बहुत आसान है, मैं तुम्हारी हेल्प कर दूंगी। फिर वो कलर्ड पेपर लेती है अलग-अलग साइज़ के, बॉय को शो करती है कि कैसे फोल्ड करना है और रीफोल्ड करना है पेपर को। इस तरीके से ये पेपर उसने लिया, फिर ऐसे ऊपर से फोल्ड किया। ये पूरा प्रोसेस है बोट बनाने का। ये वो उस बॉय को दिखाती है, बॉय बहुत केयरफुली देखता है। फिर वो एक पेपर का पीस लेता है और अपनी खुद की बोट्स बनाता है और जल्दी ही कुछ बोट्स तैयार हो जाती है। फिर मीना आराम से जेंटली उन्हें स्ट्रीम में पुट करती है। बॉय जो अपनी बोट्स हैं वो भी उनको पुट करता है। बोट्स सेल करने लगती है डाउन द स्ट्रीम, स्ट्रीम के साथ साथ, और दोनों उन बोट्स को देखकर बहुत एंजॉय करते हैं। तो ये आपका चैप्टर है। न्यू वर्ड्स एक बार फिर से देख लेते हैं। डिलाइटेड मतलब खुश होना, सेवरल कुछ काफ़ी जो नंबर्स में काफ़ी है, ओवरटर्निंग ओवरटर्न करना पलटना, स्ट्रीम छोटी सी नदी, वॉच्ड देखना। ठीक है, इसके क्वेश्चन आंसर्स हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। होपफुली चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching.